अगर मैं कहूँ कि kaju katli बनाना बाएं हाथ का काम है तो क्या आप विश्वास करोगे? ये video देखने के बाद जब आप इस recipe को ट्राई करोगे तो ये स्टेटमेंट मानने लगोगे। आज मैंने एकदम सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली केसर kaju katli बनाई है। मार्केट में kaju katli हज़ार रुपये किलो मिलती है। घर पर आप इसे आधी कीमत में पूरे काजू इस्तेमाल करके ही बना सकते हो। तो चलिए recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे 250 ग्राम काजू टुकड़ी। ये टुकड़ी होने के कारण एकदम सस्ती मिलती है और मिठाइयों में यूज़ होती है। 250 ग्राम नापने के बाद इन्हें साफ कर लेना है। अगर कोई छिलका या काला दाग है तो उसे हटा लेंगे। छिलका अगर है तो निकालना ज़रूरी है, वरना मिठाई का रंग बदल जाएगा। तो ये मैंने इसे साफ कर लिया है। अब थोड़े-थोड़े काजू पल्स मोड पर मिक्सर में पीस लेंगे। ऐसा करने से काजू का ऑयल नहीं निकलेगा और पाउडर अच्छी बनेगी। मैंने सारे काजू दो बार में पीस लिए हैं। अब इस पाउडर को छानना एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है। जो बड़े पीसेस बचेंगे उन्हें दोबारा पीस लेंगे। अगर बिना छाने kaju katli बना ली तो टेक्सचर मोटा और दरदरा आ जाएगा। तो हमें काजू की फाइन पाउडर बनानी है। और ये जो लास्ट के काजू बच गए हैं वो घर में किसी सब्जी में यूज़ हो जाएंगे, तो इन्हें साइड में रख देंगे। एक बार मैं आपको काजू का पाउडर का टेक्सचर भी बता दूं, ये एकदम खिला खिला है और इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं है। चलिए अब बनाएंगे इसकी चाशनी। उसके लिए मैं ले रही हूँ डेढ़ कप चीनी। तो 250 ग्राम काजू के लिए डेढ़ कप चीनी Perfect मेजरमेंट है। इसमें मिलाएंगे तीन चौथाई कप पानी और इसे उबाल लेंगे। कई बार चीनी में गंदगी होती है। आप देख सकते हो कि चाशनी का रंग बदल गया है और आगे बढ़ने से पहले इसे साफ करना होगा। जब उबाल आने लगे तो इसमें मिलाएंगे दो से तीन चम्मच दूध। दूध मिलाने से सारी गंदगी ऊपर आ जाएगी और चाशनी साफ हो जाएगी। ये देखिए, ये झाग हल्के हाथ से निकाल लेंगे और इस प्रकार चाशनी साफ हो जाएगी। अब इस चाशनी को उबालकर एक तार की चाशनी बनानी है। अगर आप हाथ से नहीं चेक करना चाहते तो इस प्रकार स्पैचुला से चाशनी गिराकर देख सकते हो। जो लास्ट की ड्रॉप है उसमें एक तार निकल आती है। इसका मतलब ये है कि चाशनी तैयार है। आप उंगली से टच करके भी चेक कर सकते हो। ये देखिए, ये एक तार बन रही है, मतलब चाशनी तैयार है। इसके बाद मिलाना है काजू का पाउडर। क्योंकि मैं यहाँ केसर kaju katli बना रही हूँ तो इसमें मैं मिलाऊंगी केसर का दूध। इससे बहुत अच्छा केसर काजू का स्वाद आएगा। हम हमेशा नॉर्मल kaju katli खाते हैं तो इस प्रकार एक Special kaju katli ज़रूर ट्राई कीजिए। ये एकदम टेस्टी लगती है और हमेशा की कतली से ये थोड़ी हटके भी है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है और उतनी अच्छी खुशबू मुझे आ रही है।
इसे पकाते हुए मुझे चार पाँच मिनट हो गए हैं। इस समय मैं मिलाऊँगी आधा टेबलस्पून देसी घी, वो भी मैंने पूरा नहीं मिलाया है। जो चम्मच में चिपक गया है वो बाद में यूज़ हो जाएगा। घी डालने से kaju katli में शाइन आएगी और कढ़ाई में वो चिपकेगी भी नहीं। जब मिश्रण गाढ़ा हो जाएगा तो थोड़ा सा मिश्रण प्लेट पर निकाल कर ठंडा कर लेंगे। जब इसके बिना चिपके गोली बन जाएगी तो मिश्रण को पकाना बंद कर देंगे। ये देखिए, मिश्रण की गोली बन रही है, मतलब kaju katli सेट कर सकते हैं और ये हाथ में चिपक भी नहीं रहा है। बस इसी स्टेज तक हमें इस मिश्रण को पकाना है। अब गैस बंद कर देंगे और इस मिश्रण को चलाते रहेंगे। ये तुरंत गाढ़ा होने लगेगा। जितना मिश्रण को चलाएंगे उतनी ही शाइन आती जाएगी। गैस बंद करके मुझे सिर्फ दो मिनट ही हुए हैं और ये इतना गाढ़ा हो चुका है, पर ये अभी भी बहुत गर्म है। ये मिश्रण थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब बटर पेपर पर थोड़ा सा बचा हुआ घी लगा लेंगे और इस मिश्रण को निकाल कर गूंद लेंगे ताकि ये और स्मूथ और शाइनी बन जाएगा। मिश्रण जब थोड़ा गर्म है तभी ये काम फटाफट करना है, वरना अगर मिश्रण ठंडा हो गया तो ये सेट होकर टूटने लगेगा। अब इस मिश्रण पर घी लगा हुआ बटर पेपर लगाकर इसे बेल लेंगे। ये देखिए, बहुत पतला नहीं बेलना है और ये बेलते बेलते ठंडा हो गया है। इस तरीके से kaju katli बनाओगे तो आपको इसे एक दो घंटे सेट नहीं करना पड़ेगा, ये तुरंत ही तैयार है। डेकोरेशन के लिए मेरे पास गोल्डन वर्क के पीसेस है, आप अपनी चॉइस के हिसाब से लगा सकते हो। मेरे घर में ये लगाना ज़्यादा पसंद नहीं है तो मैं इसे बस थोड़ा सा लगा कर दिखाऊंगी। ये बहुत सुंदर लगता है, तो अगर आपको पसंद है तो आप लगा सकते हो। अब लास्ट स्टेप में बस kaju katli को कट करना है। मैंने स्केल को अच्छे से धो लिया है। स्केल की मदद से एक डायमंड शेप कट कर लेंगे। वैसे मेरा मन बहुत था कि फ्लावर शेप में कट करूं, पर थंबनेल देखकर कोई रिलेट नहीं कर पाता कि ये kaju katli है। ये मिठाई हलवाई शॉप में ग्यारह सौ रुपये किलो की मिलती है और उसमें भी कई जगह मूंगफली और तरबूज के सीड्स मिलाए जाते हैं। आज Foodnmagic के किचन में हमने इसे बनाया है सिर्फ काजू इस्तेमाल करके, और वो भी एकदम सस्ते में। तो इस त्योहार में आप इस रेसिपी को बनाएं। ये बनाते बनाते ही सेट हो गई है और ये कई दिनों तक सॉफ्ट ही रहेगी, इसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितनी बढ़िया लग रही है और इसका स्वाद माइंड ब्लोइंग है। आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और इसका लुत्फ़ उठाइए। अगर आपको आज की video अच्छी लगे तो इस video को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching this video.